तो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल All Rounder Review पे। तो आज हम बात करेंगे महिंद्रा की जानी मानी SUV XUV five double O के बारे में, जो बच्चा बच्चा इसको जानता था। लॉन्च होने के बाद में इसने मार्केट में काफ़ी तगड़ा अपनी एक पोजीशन बना ली थी और टाइम टू टाइम महिंद्रा ने इसको फेसलिफ्ट और नए नए फ्यूचर एड ऑन करती गई, तब इसने मार्केट में एक तगड़ी पकड़ बना ली। लेकिन बी एस सिक्स नॉर्म्स आने के बाद में डीजल इंजन को डिसकंटिन्यू करने के बाद में इसको डिसकंटिन्यू कर दिया और इसकी जगह है XUV 700 ने ले ली। लेकिन हाल फिलहाल में महिंद्रा ने ऑफिशियल लॉन्च इसका बता दिया है, ऑफिशियल स्टेटमेंट दे दी है कि XUV 500 फिर से मार्केट में, इंडियन मार्केट में लॉन्च करी जाएगी। तो आज ये वीडियो होने वाला है XUV 500 के ऊपर, उसकी प्राइस डिटेलिंग, इंजन और फ्यूचर्स, वेरिएंट और सेफ्टी के हिसाब से ये वीडियो होने वाला है सेफ्टी के ऊपर। तो वीडियो में आखिर तक बने रहे, वीडियो के वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके इंजन की। तो इसमें आपको जो पहले की XUV 500 आती थी वैसा ही आपको इसमें इंजन देखने को मिलेगा, जो कि दो इंजन ऑप्शन आपको इसमें देखने को मिलेंगे। एक तो 2 लीटर का टर्बो पेट्रोल इंजन मिलेगा 4 सिलेंडर के साथ में, जो कि प्रोड्यूस करेगा 160 bhp और 350 Nm का peak torque. 6 speed manual transmission और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के साथ में ये आएगी। जो दूसरा इंजन ऑप्शन है वो है 2.2 लीटर का डीजल इंजन देखने को मिलेगा, जो कि प्रोड्यूस करेगा एक सौ बावन बी एच पी और 360 Nm का पीक टॉर्क। तो ये भी आपको 6 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक के साथ में दोनों में देखने को मिलेगा। इसकी जो माइलेज है वो 16 के एम पी एल की कंपनी कंपनी क्लेम कर रही है। ये फोर बाई फोर और फोर बाई टू के ऑप्शन में आपको देखने को मिलेगी। तो अब बात कर लेते हैं, एक एस यू है तो इसके डायमेंशन के बारे में। तो डायमेंशन आपको इसकी लेंथ है वो पैंतालीस सौ पच्चीस एम एम देखने को मिलेगी। इसकी जो चौड़ाई है वो अट्ठारह सौ नब्बे एम एम रखी गई है। इसकी जो हाइट है वो अट्ठारह सौ पचास एम एम है। इसका जो व्हील बेस है वो सत्ताईस सौ एम एम आपको देखने को मिलेगा। इसकी जो ग्राउंड क्लियरेंस है, एक एस यू वी की ग्राउंड क्लियरेंस काफ़ी मायने रखती है ऑफ रोडिंग करते समय, तो इसकी जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो 200 एम एम कंपनी क्लेम कर रही है। 70 लीटर की इसकी फ्यूल टैंक कैपेसिटी है। तो अब बढ़ते हैं वेरिएंट्स की तरफ। तो 6 आपको इसमें कलर मिलेंगे और 13 प्लस इसमें आपको वेरिएंट्स देखने को मिलेंगे। तो अब बढ़ते हैं फ्यूचर्स की तरफ। तो XUV जो 500 है उसमें जो महिंद्रा का ऐप आता है ब्लू सेंस, उसको इनबिल्ट किया गया है। उसमें आप ऐप में या अपनी जो स्मार्टफोन है या स्मार्ट वॉच है उसमें आप अपने कार के जो वेरियस फंक्शन है उनको कंट्रोल कर सकते हो। इसमें आपको ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल, 8.4 इंच का आपको इसमें touch screen with Android Auto and Apple CarPlay के कनेक्टिविटी के साथ में देखने को मिलेगा।
इसमें आपको एक ऐप देख, वो ब्लू सेंस वाला ऐप देखने को मिलेगा, उसमें आपको fuel range, mileage, tyre pressure monitoring के आपको स्मार्टफोन या स्मार्ट वॉच में ही नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। Rear AC vent, push start stop button, electric sunroof, air purifier, fabric seats और हाइट एडजस्टमेंट ड्राइवर सीट आपको देखने को मिल सकती है। तो अब बढ़ते हैं सेफ्टी की तरफ। तो सेफ्टी में अब की बार जो महिंद्रा की सारी कारें हैं उनमें महिंद्रा एडास को इंट्रोड्यूस कर रहा है, तो इसमें भी एडास इंट्रोड्यूस किया गया है। ABS with EBD, ESP, ESC, vehicle stability control, electric bar, electric braking system, hill hold, hill descent control, roll over mitigation system, four airbag आपको स्टैंडर्ड देखने को मिलेंगे और सिक्स एयरबैग आपको हायर वेरिएंट में जब आप जाओगे तब देखने को मिलेंगे। तो ये तो बात थी इसकी ओवरऑल। अब बात कर लेते हैं इसके प्राइस की। तो इसका जो प्राइस है वो पहले भी मिनिमाइज रखा गया था और अब भी मिनिमाइज, इसका जो ऑफिशियल प्राइस तो अभी नहीं आया, लेकिन जो संभावित प्राइस है वो आपको 12 लाख से 17 लाख के बीच में ये कार आपको एक्स शोरूम देखने को मिल सकती है। इसका जो लॉन्चिंग डेट है वो 20 जुलाई 2024 को आपको मिड में देखने को मिल सकती है 2024 के ये। तो ये था आज का वीडियो। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें और एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर करें। और मिलते हैं किसी और नई कार के साथ एक नए वीडियो में। जब तक keep watching, keep supporting to all rounder review. धन्यवाद।